आज मैं आप सबको सिखाऊंगा हेल्दी स्प्राउट बनाने से सैलड बनाने तक। यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी मूंग, एक कटोरी चना, एक कटोरी मूंगफली। इसे अच्छे से पानी में धो लेंगे क्योंकि कुछ भी मेल वगैरह रहेगा तो इसको दो तीन वॉश कर लेंगे। अब मैं पानी दे के करीबन छः घंटा इसे सोख के लिए छोड़ दूँगा। अब देखिए छः घंटा हो चुका है। यहाँ पे मैंने लिया है पतला वाला साफ कपड़ा। इसमें ये जो मूंग और बाकी चीज़ों को अच्छे से टाइट करके करीबन एक दिन के लिए मुझे इसे छोड़ना है। एक दिन के बाद देखिए स्प्राउट हो चुका है। कढ़ाई में लिया है थोड़ा सा तेल, इसमें ऐड करूँगा करी पत्ता और जो स्प्राउट मैंने बनाया था इसे ऐड करके थोड़ा सा चला देंगे दो से तीन मिनट। अब ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। ये हो चुका है। इसमें ऐड करूँगा चॉप किया टमाटर, चॉप किया हुआ प्याज, गाजर और हरी मिर्च। इसमें ऐड करूँगा नींबू, खट्टापन अपने हिसाब से। इसे थोड़ा सा चलाएंगे। देखिए हमारा हेल्दी सैलड बनके तैयार। बनाइए और एंजॉय कीजिए।